हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग कवर करने वाले अगेन मल्टीपल न्यूज़ हम लोगों के सामने आते हुए देखने को मिल रहे हैं, तो उससे रिलेटेड छोटे मोटे अपडेट्स आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे पता होने चाहिए। तो चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं, एक बार अमेरिकन बाजार के दर्शन कर लेते हैं क्या चल रहा है अमेरिकन बाजार में। तो चलिए एक परसेंट की तेज़ी फिलहाल अभी वीडियो में बना रहा हूँ, तो वापस 300 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। बीच में हम लोग को वापस 150 पॉइंट के आसपास अमेरिकन बाजार जाते हुए देखने को मिला था। तो ये तो सारी चीज़ें प्लस माइनस की तो रात भर यहाँ पे चलने वाली है, बट फिलहाल अभी तक ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है अमेरिकन बाजार का वो फिलहाल तो पॉजिटिव ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। फाइन, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे Paras Defence and Space Technologies. बहुत ही धमाकेदार ये आईपीओ था, आप सब लोगों को पता ही होगा, गजब का ओवर सब्सक्राइब हुआ था। एंड उसके बाद बुल रन तो चल ही रहा था, जैसे ही पाँच सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक हम लोग को देखने को मिला, उसके बाद ये लगभग मतलब वहीं से दो से तीन गुना हम लोग को भागते हुए देखने को मिला था। तो आपको पता ही है तेज़ी के चलते बहुत सारे लोगों ने निवेश किया एंड उसके बाद ये स्टॉक नीचे आ गया। पर क्या स्टॉक खराब है? स्टॉक तो खराब नहीं है, एंड खास करके जिस सेक्टर से ये कंपनी बिलोंग करती है वो सेक्टर भी दमदार है। सो Paras Defence की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो आज के दिन एक बहुत ही अच्छी खबर देखने को मिल रही है कि 64 करोड़ का ऑर्डर उनको यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे मिल चुका है। सो ऑब्वियसली ऑर्डर मिलेंगे तभी तो कंपनी के रेवेन्यू में जंप देखने को मिलेगा, रेवेन्यू जंप करेगा तो प्रॉफिट जंप करेगा, ईपीएस जंप करेगा तो अल्टीमेटली कंपनी का शेयर प्राइस भी जंप करते हुए देखने को मिलेगा। सो ऐसे अगर मल्टीपल ऑर्डर्स अगर कंपनी को मिलते रहे तो why not company वापस हम लोग को ऊपर भागते हुए देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे ग्लेनमार्क फार्मा। यस दोस्तों, ग्लेनमार्क फार्मा की अगर हम लोग बात करें सो फार्मा सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी। ओवरऑल लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न की बात करें, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से इतना कुछ खास नजर नहीं आता, ट्रेडिंग वाला ठीक लगता है ये स्टॉक। सो एक खबर सामने आ चुकी है, तो आपको पता ही है फार्मा कंपनीज के लिए यूएस एफडीए का अप्रूवल कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए फाइनली इनको यहाँ पे एक और टैबलेट से रिलेटेड अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है। सो एक पॉजिटिव न्यूज़ है, इसी के चलते आज के दिन की अगर हम लोग बात करें थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी स्टॉक में भी बना हुआ था। ओवरऑल मार्केट को अगर हम लोग देखें उसके हिसाब से आज के दिन हरे निशान में चलना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था। Then दोस्तों अभी आप लोगों ने एक वीडियो तो देखा ही होगा जिसके ऊपर मैंने डिटेल में मतलब एक टॉपिक देखा होगा जिसके ऊपर डिटेल में वीडियो मैंने बनाया था कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने बोला है कि पचास हज़ार तक nifty जा सकता है, बट कब तक? 2030 तक, मतलब आने वाले सात साल में। सो बहुत ही अच्छे खासे कमेंट भी देखने को मिले। सर क्या ये प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल भी हो सकता है कि क्या बस ये ऐसे ही बातें बोलते हैं? देखिए दोस्तों, हर किसी का अपना अपना एनालिसिस होता है। कुछ लोगों का मानना पचास होता है, कुछ लोगों का चालीस हो सकता है, कुछ लोगों का बीस हो सकता है, क्या पता कुछ लोग दस बोल सकते हैं, कुछ लोग साठ बोल सकते हैं, कुछ लोग एक लाख भी बोल सकते हैं। हर किसी का अपना अपना एनालिसिस, राइट। सो मार्केट कोई फिक्स टर्म नहीं है, जिसको जो लगता है वो अपने हिसाब से बातें सामने रखता है। बट मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे मैंने आपको कमेंट सेक्शन में भी वहाँ पे बताया था कि rakesh jhunjhunwala जी ने भी बताया था कि उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि ट्वेंटी थर्टी तक यस इंडियन मार्केट एक लाख तक जा सकता है। एंड अब अगर आपको ये लगता है कि एक लाख सेंसेक्स की बात हो रही है, नहीं, उन्होंने nifty की ही बात की थी। बहुत सारे लोग शॉक हो चुके थे।
राइट। सो इसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो कवर किया था कि उन्होंने ऐसा क्यों बोला है, इसके पीछे का रीज़न क्या है एंड एक लाख अचीव करते करते ऐसी क्या दिक्कतें आ सकती है जो कि शायद से मतलब बोलते हैं ना nifty को एक लाख पहुंचाने से मतलब डिले हो सकता है, तो वो भी उन्होंने पॉइंट्स बताए थे। तो अगर आपको वो वाला वीडियो देखना है तो मैं लिंक ऊपर आई बटन पे देता हूँ, चाहो तो उस वीडियो को कवर कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो पीवीआर, यस पीवीआर की बात करें तो एक अभी बोल ही सकते हैं कि ये मोनोपोली कंपनी बन चुकी है, राइट। तो आइनॉक्स भी पहले अच्छा खासा मार्केट प्लेयर देखने को मिलता था, बट अभी आइनॉक्स की अगर हम लोग बात करें तो ये अभी कंपनी हटने वाली है एंड वही अभी हम लोग को सिर्फ एक ही स्टॉक देखने को मिलेगा, PVR and INOX. So PVR and INOX की अगर हम लोग बात करें मीडिया सेक्टर में ये कंपनी लीडर बनने का पूरा दमखम रखती है एंड इसी चीज़ के चलते कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड या फिर एसबीआई म्यूचुअल फंड, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें कुछ और भी पॉपुलर फंड्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जिन्होंने पीवीआर के स्टेक्स यहाँ पे मतलब शेयर्स यहाँ पे खरीदे हैं, लगभग 380 करोड़ का इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है। मतलब म्यूचुअल फंड्स हम लोग को पीवीआर में निवेश करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट देखिए इसका अर्थ ये नहीं कि आप भी ब्लाइंडली जाके खरीदो करके, बट येस ओवरऑल अगर हम लोग स्ट्रक्चर की बात करें तो पीवीआर कोई एरी गेरी नत्तू गेरी कंपनी नहीं है, डेफिनेटली बहुत अच्छी कंपनी है। एंड अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे बॉलीवुड हो या फिर साउथ हो, राइट, या फिर रीजनल फिल्म हो या फिर हम कह सकते हैं हॉलीवुड हो, कोई भी आए किसी का भी पिक्चर हिट होए, अल्टीमेटली पैसा तो पीवीआर ही कमाएगा, राइट। तो जो भी स्क्रीनिंग होती है साउथ मूवी की हो, बॉलीवुड की हो, रीजनल मूवीज़ की हो या फिर हॉलीवुड की हो, अल्टीमेटली बेनिफिट पीवीआर को ही मिलता है क्योंकि सबसे ज़्यादा स्क्रीन्स इनके ही हम लोग को इंडिया में देखने को मिल जाते हैं। इनका कॉम्पिटिशन था आइनॉक्स के साथ, वो भी इन्होंने यहाँ पे अल्टीमेटली इनको खरीद लिया है। एंड जो बाकी का कंपटीशन बता, बचा है इरोस इंटरनेशनल, वो तो नाम का बस स्टॉक यहाँ पे बचा है, आप देख सकते हो कुछ वहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को ही नहीं मिलता है। सो अल्टीमेटली पीवीआर की मोनोपोली हम लोग को देखने को मिल रही है। सो आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आपको लगता है कि इंडियन सिनेमा हम लोग को ग्रो करते हुए देखने को मिलेगा, खास करके अभी आप लोगों ने देखा ही होगा ऑस्कर भी मिला है, so definitely Indian cinema, cinema की अगर हम लोग बात करें लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा अभी हम लोग को विदेश में भी पहले ही भी पॉपुलर था, बट अभी और ज़्यादा पॉपुलर होते हुए देखने को मिल सकता है। इस प्रकार के अवार्ड्स और भी इंटरनेशनल लेवल पे हम कह सकते हैं जो पर्टिकुलर फिल्म इंडस्ट्री रिलेटेड जो छवि रहती है वो और भी बढ़ जाती है। एंड जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे बॉलीवुड हो या फिर साउथ हो, रीजनल हो या फिर हॉलीवुड हो, कमाएंगे तो यही इन्हीं के स्क्रीन हम लोग को ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। तो चाहो तो इसके बारे में विचार कर सकते हो। म्यूचुअल फंड ने भी इन्वेस्टमेंट किया है, ये इसको एक पॉजिटिव डेवलपमेंट आप ज़रूर मान सकते हो। Then हम लोग बात करेंगे आरबीएल बैंक के बारे में। सो आरबीएल बैंक की अगर मैं बात करूँ, ऑलरेडी मैं इससे दूर रह रहा हूँ, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ जो नोज डाइव हम लोग को दो से तीन बार देखने को मिले थे, राइट। प्लस मैनेजमेंट में भी हम लोग को इसमें नॉमिनी डायरेक्टर भी देखने को यहाँ पे मिले थे, बट बाद में वो विड्रॉल हुआ था। सो ऐसी बहुत सारी अनबन वाली चीज़ें देखने को मिली थी, तो इससे दूर रहने ही में ही भलाई है। सो अभी के आज के दिन की न्यूज़ क्या है तो आप लोगों को पता ही है कि इनके ऊपर लगभग सवा दो करोड़ का फाइन यहाँ पे लग चुका है, क्योंकि कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, आप बैंक्स चलाते हो, सो अगर आप वो ब्रेक करोगे तो आरबीआई तो फाइन लगाएगा ही। तो कितना आरबीआई ने फाइन लगाया? दो सवा दो करोड़। इसका अर्थ ये नहीं कि आरबीएल बैंक बर्बाद हो गया करके, बट यस डेफिनेटली इस प्रकार की चीज़ें थोड़ा सा नेगेटिविटी क्रिएट कर देती है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो दो हज़ार रुपये से नोट से रिलेटेड बहुत सारी खबरें यहाँ पे चलती रहती है। आप चाहो तो इनको अफवाहें भी बोल सकते हैं। सो पार्लियामेंट में अगर हम लोग बात करें तो फाइनेंस मिनिस्टर nirmala nirmala sithraman जी ने इस चीज़ से रिलेटेड सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया है। तो उन्होंने कहा है कि हमने कोई इंस्ट्रक्शन बैंक्स को दिए नहीं है, चाहे वो हम लोग नोट फिलिंग से रिलेटेड हो या फिर not filling से रिलेटेड हो। किससे रिलेटेड? 2000 रुपये के नोट से रिलेटेड वो बात करें एटीएम को लेकर, राइट। तो ये बैंक्स की उनकी खुद की चॉइस है कि उनको कैसी चीज़ों को यहाँ पे लोड करना है। अगर हम लोग मशीन्स की बात करें, एटीएम की बात करें तो सो ये एक पॉइंट उन्होंने यहाँ पे सामने रखा है, तो आप चाहो तो इससे रिलेटेड भी फर्दर स्टडी कर सकते हो। Then बात करेंगे दोस्तों credit suisse, आप चेक कर लेना फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट की गिरावट, जैसे कि पहले वीडियो में बताया था, कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं थी। स्विट्जरलैंड के मार्केट में हम लोग को ये ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी। मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ कितनी गिरावट चल रही है, 52% की गिरावट। तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भी ये गिरावट देखने को यहाँ पे मिलने ही वाली थी। जस्ट फॉर्मेलिटी था कि कब मार्केट ओपन हो रहा है एंड उसके बाद गिरावट रहेगी। पर ये गिरावट हम लोग कह सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बात है, क्योंकि credit suisse का जो लाइफ टाइम का जो प्रॉब्लम था बाकी मार्केट के लिए अच्छा है। हाँ, credit suisse के लिए बुरी बात है, हम बोल सकते हैं कौड़ी के भाव के ऊपर यहाँ पे डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है, राइट। बट मार्केट के लिए अच्छी न्यूज़ क्या है कि इतनी बड़ी बैंक डूब जाती तो क्या हो जाता, भूकंप आ जाता। सो जो 2008 वाला जो क्राइसिस था जो नज़र आ रहा था वो अभी हम लोग को हटते हुए देखने को मिल रहा है। वो पूरी जो हम बोल सकते हैं जो प्रेशर था वो यूबीएस ने अपने ऊपर यहाँ पे ले लिया, नो डाउट। इसके पीछे स्विट्ज़रलैंड की गवर्नमेंट भी खड़ी है स्ट्रांगली, इसलिए उन्होंने वो यहाँ पे मतलब दुस्साहस किया, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। सो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसी चीज़ के चलते थोड़ा सा पॉजिटिविटी बना हुआ है। Then बात करेंगे दोस्तों बैड न्यूज़ के बारे में। Yes, Hindustan aeronautics limited stock तो है बहुत ही धमाकेदार, शानदार, बट कुछ खबरों के चलते मैं यहाँ पे इंतजार कर रहा हूँ, आपको पता ही है। एंड अगर आप यहाँ पे चेक भी करोगे एक साल का डेटा तो nifty ने कुछ नहीं दिया है, बट इसने लगभग पैसे को डबल करके रखा हुआ है। क्यों? क्योंकि डिफेंस सेक्टर में एक ज़बरदस्त डेवलपमेंट्स हम लोग को देखने को मिले थे। बट अल्टीमेटली दोस्तों जो न्यूज़ का अपडेट सामने आ रहा है बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट वाला है, एटलीस्ट मैं, मेरे हिसाब से तो डिसअपॉइंटमेंट वाला है। सो कौन सी न्यूज़ का हम लोग इंतज़ार कर रहे थे, आपको पता ही है कि यहाँ पे तेजस एयरक्राफ्ट से रिलेटेड, राइट, जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो छः कंट्रीज़ ने इंटरेस्ट दिखाया था कि वो तेजस एयरक्राफ्ट खरीद सकते हैं। तो इंडिया को पहला एयरक्राफ्ट फाइटर जेट वाला प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट करने का डील मिलने वाला था, राइट। तो ऐसे छः कंट्रीज़ ने शॉर्टलिस्ट किया था एंड उसमें से क्लोज दो कंट्री थे, उसमें से एक नाम था दोस्तों अर्जेंटीना एंड दूसरा नाम था मलेशिया। सो दोस्तों मलेशिया से रिलेटेड न्यूज़ सामने आ चुकी है, आप देख सकते हैं H A L loses Malaysia का जो एल सी ए कॉन्ट्रैक्ट था, तो अभी फाइनली वो कॉन्ट्रैक्ट किसको यहाँ पे मिल चुका है, साउथ कोरिया का जो के आई है उनको, उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे जीत लिया है। सो डेफिनेटली हम एक्सपेक्टेशन करके मतलब लेकर चल रहे थे कि शायद से मलेशिया के साथ इनकी डील यहाँ पे हो जाए करके, बट चलिए अभी तो जो उम्मीद की किरण है वो हम लोग कह सकते हैं अर्जेंटीना की ओर शिफ्ट होते हुए देखने को मिल रही है। एंड ये किरण थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रांग है, क्यों? क्योंकि अर्जेंटीना ने अभी जो एरो मतलब जो प्रोग्राम यहाँ पे हुआ था, राइट, डिफेंस से रिलेटेड, उसमें अर्जेंटीना ने एच एल के साथ डील भी किया था जो स्पेयर पार्ट से रिलेटेड था, राइट। ओवरऑलिंग की अगर हम लोग बात करें, रिपेयर मेंटेनेंस की बात करें, वो एच एल के साथ उन्होंने डील की थी। तो माइट भी हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में शायद से वो एच एल के जो फाइटर जेट्स है वो भी यहाँ पे तेजस फाइटर जेट उनको भी यहाँ पे शायद से खरीद सकते हैं। एक उम्मीद की किरण है। अभी ये किरण सच होती है या नहीं होती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बट जो हम लोग छः कंट्रीज़ बोलते थे उसमें से एक कंट्री कट हो गई, अभी हम लोग पाँच कंट्रीज़ से रिलेटेड बातचीत यहाँ पे करेंगे, राइट। सो हम कह सकते हैं इसी चीज़ के चलते आज अच्छी खासी गिरावट एच एल में हम लोग को पाँच साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट इसी चीज़ के चलते देखने को मिली है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे next point, so B P C L, H P C L, I O C, ये स्टॉक में तेज़ी इसीलिए गिरावट वाले माहौल में जो लोग पूछ रहे हैं उनको बताना चाहूँगा। तो Crude Oil जब भी गिरता है ना दोस्तों, तो यहाँ पे इन स्टॉक्स में हम लोग को अच्छी तेज़ी देखने को मिल जाती है। इनके लिए वो रॉ मटेरियल है, उनको खरीदना पड़ता है ना। तो कल 80 का क्रूड 70 आ जाएगा, कल 70 का अगर 60 हो जाएगा, इनके लिए तो अच्छी बात है, ये खरीद लेते हैं तो इनको सस्ता यहाँ पे पड़ जाता है, इनका बिल सस्ता बन जाता है। देन जेनटेक की बात करेंगे, ग्रीन में चल रहा था। KPIT की बात करें, ग्रीन में चल रहा था। क्यों ये मैं कवर कर रहा हूँ क्योंकि फ्राइडे के दिन में भी इनमें हम लोग को तेज़ी देखने को मिली थी। सो आज के घमासान वाले बाजार में भी उन्होंने अपनी तेज़ी को कंटिन्यू रखा था। Then dow Jones की बात करें, जाते आते एक बार वापस चेक कर लेते हैं क्या चल रहा है। तो चलिए 300 पॉइंट के आसपास की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अभी तक जो मैं वीडियो बना रहा था तब तक तो अमेरिकन बाजार में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला। अभी देख लेते हैं यहाँ पे इनकी क्लोजिंग कैसे होती है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।